Student, welcome to bio biowalla.online। तो आज की इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं हम जो biological classification 11th NCERT का जो चैप्टर था, जिसमें हम तीन, तीन लेक्चर कर चुके हैं अभी तक, ये चौथा लेक्चर है। अगर आप लोग पीछे नहीं देखें तो पीछे जाकर देखें और इसमें हम कंटिन्यू करेंगे। अगर पीछे नहीं देखेंगे फिर भी इसमें जो है थोड़ा रिवाइज कर लेंगे, उसके बाद जो है हम आगे बढ़ेंगे। तो आज जो है अगेन शुरू करते हैं फिर। तो जो लोग नए हैं तो आप पीछे आप जो है इस चैनल पर डाला हुआ है, आप वहां जाकर देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले bilogical classification में क्या देखे थे, तो, तो इसमें जो मोनेरा तक पढ़ चुके थे। तो five kingdom classification R H Whittaker के द्वारा फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन दिया गया था, जिसमें Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia, ये पांच किंगडम जो पांच जो है पांच कैटेगरी में बांटा गया था आर एच विटेकर के द्वारा। उसके बाद सबसे पहले तो अरिस्टोटल आया था। अरिस्टोटल ने प्लांट और एनिमल को दो भागों में बताया, बताया, बताया था। तो प्लांट जिसमें, जिसमें भी तीन भागों में बांटा था, हर्ब्स, शर्ब्स और ट्री, ये हो गया था, हुआ था। और जिसको एनिमल में जो है दो भागों में बांटा गया था। पहला जो जिसमें रेड ब्लड प्रेजेंट रहेगा, आरबीसी जिसमें प्रेजेंट रहेगा, उसे इनिमा बोला था। उसके बाद जो है जिसमें आरबीसी एब्सेंट रहेगा उसे एनिमा बोला था। तो ये अरिस्टोटल के द्वारा, द्वारा दिया गया था, जो प्लांट और एनिमल को दो भागों में बांटा गया था, प्लांट को और एनिमल को अलग-अलग किया गया था। उसके बाद जो है तो सबसे पहले इसमें देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। आगे जो है आपको जो ये आपको प्रोटिस्टा यानी कि टू किंगडम, सबसे उसके बाद जो है टू किंगडम क्लासिफिकेशन आया था। टू किंगडम क्लासिफिकेशन में टू किंगडम क्लासिफिकेशन दिया था क्या, two kingdom classification Carolus Linnaeus ने दिया था नाइन सेवेंटी फिफ्टी एट में जो दिया गया था, जिसको जो प्लांट और एनिमल को बांटा, बांटा गया था। प्लांट में जो है प्लांट और एनिमल दो भागों में बांटा गया था, टू किंगडम क्लासिफिकेशन के नाम से जो जाना गया था। टू किंगडम क्लासिफिकेशन के नाम से जाना गया था। टू किंगडम क्लासिफिकेशन लीनियस के द्वारा दिया गया था। तो ये जो है आपको दिखाई दे रहा होगा, पीछे जो आपको दिखाई दे रहा होगा ये टू किंगडम क्लासिफिकेशन है जो लीनियस के द्वारा दिया गया था। उसके बाद जो है सेकेंड नंबर पे आते हैं three kingdom classification. Three kingdom classification जो है आपको, अ, अर्न हैकल के द्वारा, अर्न हैकल के द्वारा दिया गया था थ्री किंगडम क्लासिफिकेशन। यो, ये, ये जो है 1880 ईस्वी में, मैं बता दूं 1880 ईस्वी में टू, अ, थ्री किंगडम क्लासिफिकेशन दिया गया था। A German scientist in who propose by adding a third kingdom classification Protista, जिसमें प्रोटिस्टा को ऐड किया था थर्ड किंगडम में, यूनिसेलुलर और माइक्रो, माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म जिसको बोला था। तो ये आपको हो गया थ्री किंगडम क्लासिफिकेशन। ये जो, ये सब जो हम पढ़ चुके हैं पिछले क्लास में। उसके बाद आते हैं हम आगे आते हैं तो ये फोर किंगडम क्लासिफिकेशन दिखाई दे, दिखाई दे रहा होगा। चार, फोर किंगडम क्लासिफिकेशन में क्या था, तो एफ कॉपलैंड के द्वारा, एफ कॉपलैंड के द्वारा जो है फोर किंगडम क्लासिफिकेशन दिया था। एफ कॉपलैंड के द्वारा 1938 ईस्वी में एन जो है propose of kingdom classification moving into prokaryotic group and bacteria blue green algae and into separate kingdom, इसको जो है सेपरेट किंगडम में अलग किया था। तो ये, ये था four kingdom classification F Copeland के द्वारा। ये यहाँ तक जो है एनसीईआरटी में फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन दिया हुआ है और ये सब जो है मिसिंग है, तो इसीलिए आप लोग अच्छा से नोट डाउन कर लेंगे, इसको अच्छा से समझ लेंगे तो आपको एनसीईआरटी बिटवीन एनसीईआरटी के लाइन जो है आपको समझ में आएगा। उसके बाद आते हैं फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन। 1969 में आर एच विटिकर द्वारा फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन दिया था। आर एच विटिकर द्वारा फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन दिया गया था। तो इसमें जो है हम, इसमें जो दिया गया था जो आपको बता दें, इसमें ऑर्गेनिज्म को जो है, ऑर्गेनिज्म को जो है प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक, प्रोकैरियोटिक में जो है आपको मोनेरा को ऐड किया था। उसके बाद जो है यूकैरियोटिक में जो यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर, यूनिसेलुलर उसको बोला था जो एक कोशिकीय होता है, यूनिसेलुलर उसको बोला था जो एक कोशिकीय, एक सेल से बना होता उन उसे यूनिसेलुलर बोला था। उसके बाद जो है उसमें जो है मल्टीसेलुलर, जो बहुत सारा बहुत सारा सेल से बना होगा उसको बहुकोशिकीय यानी कि मल्टीसेलुलर बोला था। उसके बाद उसमें जो है मल्टीसेलुलर में दो जो है दो भागों में बांटा था, विदाउट सेल वॉल, जिसमें सेल वॉल प्रेजेंट रहेगा, जिसमें सेल वॉल एब्सेंट रहेगा। सेल वॉल प्रेजेंट और सेल वॉल एब्सेंट कहने का मतलब ये हुआ कि जिसमें सेल वॉल, जैसे कि आपको प्लांट में सेल वॉल प्रेजेंट रहता है और ह्यूमन बींग्स, जितना भी ह्यूमन बींग्स होता है उसमें जो है आपको सेल वॉल एब्सेंट रहता है, इसीलिए जो है ये इसको, इसको दो भागों में बांटा था। उसके बाद विथ, विथ सेल वॉल, जिसमें सेल वॉल रहेगा उसको फोटोट्रॉफिक और हेटरोट्रॉफिक। फोटोट्रॉफिक कहने का मतलब जो सनलाइट का यूज करेगा, जैसे आपको प्लांट हो गया, प्लांट जो है आपको, आपको सनलाइट का यूज करके अपना भोजन बनाते हैं, तो ये फोटोट्रॉपिक बोला था। और फोटोट्रॉपिक और हेटरोट्रॉपिक, हेटरोट्रॉपिक जो फोटोट्रॉपिक में जो एग्जाम्पल था उसे वो प्लांटी में आ गया। और हेटरोट्रॉपिक, हेटरोट्रॉपिक कहने का मतलब जो डेड के मतलब पे, मटेरियल पर जो ग्रो करता है, जो मृत जीव पदार्थ पर ग्रो करता है, जैसे आपको हो गया फंजाई, तो वो हो गया आप ये जो वो जो हो गया आपको फंजाई, तो हेटरोट्रॉपिक हो गया। और आगे जो है जो दिया था आगे जो है आपको विथ सेल वाल, जिसमें सेल वाल प्रेजेंट रहेगा तो उसमें जो है आपको जिसमें सेल वाल प्रेजेंट रहेगा उसको, उसको एनिमल में बोला था, जिसको एनिमल में ऐड किया था। तो ये आर एच विटिकर के द्वारा फाइव किंगडम।